दोस्तों, जिस चीज का इंतजार पिछले 10 सालों से किया जा रहा था, फाइनली आज वो चीज भारत को मिल चुकी है और इस चीज के मिलने के पीछे हमको Turkey और चाइना का धन्यवाद बोलना चाहिए, क्योंकि अगर ये दोनों देश ना होते तो हमको शायद ये चीज अभी तक ना मिल पाती। आप सभी के याद ही होगा, अब से तीन हफ़्ते पहले ही Turkey ने अपने पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट यानी कि Kaan की पहली उड़ान कराई थी। और जभी से ही भारत के अंदर इस बात को लेकर विचार होना शुरू हो गया था कि अब पाकिस्तान के पास भारत से पहले दो दो पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट आ जाएँगे, क्योंकि चाइना अपने J thirty one stealth fighter jet को बनाकर लगभग तैयार कर चुका है और पाकिस्तान को ये फाइटर जेट 2027 के आसपास तक मिल जाता। और जो Turkey ने Kaan फाइटर जेट बनाकर तैयार किया है, ये पाकिस्तान को दो हज़ार उनतीस के आसपास तक मिल जाता। इसी बात को देखते हुए भारत की टेंशनें बहुत ही ज़्यादा बढ़ी हुई थी, लेकिन अब ये सारी की सारी टेंशनें ही खत्म हो चुकी हैं, क्योंकि फाइनली आज हमारे AMCA को हमारी कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की तरफ़ से Approval दे दिया गया है। इस Approval का हमको ये फ़ायदा होगा कि अब AMCA के प्रोटोटाइप को बनाना शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन आप ये बात जानकर भी हैरान हो जाएँगे कि हमारे AMCA फाइटर जेट के कंपोनेंट को एडीए और एचएएल की तरफ़ से लगभग बनाकर तैयार कर लिया गया है। बस अब इन फाइटर जेट में असेंबल करना बाकी है। और इस Approval का एक फ़ायदा ये भी होगा कि जो AMCA के लिए अब तक पंद्रह हजार करोड़ रुपए की फंडिंग नहीं मिल पा रही थी, इस Approval के बाद अब हमारे AMCA फाइटर जेट को पंद्रह हजार करोड़ रुपए की फंडिंग का भी जल्द ही Approval दे दिया जाएगा। और फंडिंग मिल जाने के तुरंत बाद ही AMCA फाइटर जेट के प्रोटोटाइप को बनाना शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन आपके मन में सवाल ये जरूर आ रहा होगा कि हमको हमारे AMCA फाइटर जेट का पहला प्रोटोटाइप कब तक देखने को मिलेगा, तो उम्मीद इस बात की की जा रही है कि AMCA फाइटर जेट का पहला प्रोटोटाइप 2026 के अंत तक हमको देखने को मिलेगा और 2027 की शुरुआत में AMCA फाइटर जेट हमको पहली उड़ान भरते हुए दिखाई देगा। उसके बाद दो से तीन सालों तक लगातार AMCA फाइटर जेट की टेस्टिंग की जाएगी और 2031 के आसपास तक AMCA का मास लेवल पर प्रोडक्शन शुरू कर दिया जाएगा। और इस Approval को दिलाने के पीछे Turkey का जो सबसे बड़ा हाथ है वो इसलिए है क्योंकि अगर Turkey की तरफ से अपने Kaan फाइटर जेट की पहली उड़ान को अभी नहीं कराया जाता तो उम्मीद इस बात की थी कि हमको ये Approval अभी ना मिलता, क्योंकि अभी भारत के अंदर इलेक्शन होने हैं और इन इलेक्शन के बाद ही हमको कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की तरफ से Approval दिया जाता। लेकिन हमारी गवर्नमेंट का हमको धन्यवाद बोलना चाहिए कि हमको ये Approval पहले ही दे दिया गया है।
और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी वायुसेना के पास Amca फाइटर जेट कितनी संख्या में होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.